हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है लक्ष्य। आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो इस वीडियो में हम parathyroid gland को पढ़ेंगे। हम NCERT class twelfth के chemical control and coordination chapter को पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप एक biology स्टूडेंट हैं, साइंस स्टूडेंट हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, parathyroid gland, parathyroid gland जैसा कि मैंने आपको बताया, ये नेक रीजन में प्रेजेंट होती है at the back side of the body. ठीक है, नेक रीजन में प्रेजेंट होगी at the back side of the body. और ये जो ग्लैंड है that is four in number, four in number. So इसे याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, इस ग्लैंड्स के अंदर दो जो है वो लोब्स होती हैं और हर एक लोब के अंदर दो ग्लैंड होती है, ठीक है। तो कितनी ग्लैंड होगी टोटल? फोर। सो अब हम पढ़ते हैं इस जो ग्लैंड है इसका हमने लोकेशन पता लगा लिया। लोकेशन कहाँ पे है? In the neck at the back side of the body. अब हम इसके फंक्शन को अगर देखें तो जो parathyroid gland है वो हार्मोन्स, जो हार्मोन सिक्रेट करता है दैट इज पीटीएच। क्या? PTH. PTH hormone is known as parathyroid hormone. ये जो हार्मोन है ये पेप्टाइड हार्मोन है। क्या है? एक पेप्टाइड हार्मोन, मतलब कि ये प्रोटीन से बना हुआ है, ओके। और जो पीटीएच है उसका फंक्शन होता है that is regulate the calcium ions in blood. मतलब जो ब्लड के अंदर कैल्शियम की कंसंट्रेशन होगी उससे ये रेगुलेट करेगा। जैसे कि यहाँ पर दे रखा है, parathyroid hormone PTH increases the calcium level in the blood. So ये कैल्शियम लेवल को इंक्रीज करता है ब्लड के अंदर। और कैल्शियम लेवल जो है वो ब्लड के अंदर कैसे ये इंक्रीज करेगा? ये बोन्स के अंदर से रीएब्जॉर्प्शन, बोन रीएब्जॉर्प्शन को जो है वो स्टिमुलेट करता है। मतलब आपको पता है कि दो चीज़ों के अंदर हमारे बॉडी के अंदर कैल्शियम होता है। एक तो होता है बोन्स के अंदर और एक होता है ब्लड के अंदर।
अब ये जो पीटीएच है इसका काम क्या होता है, ये बोन के अंदर से कैल्शियम ब्लड के अंदर ले जाता है। मतलब बोन्स के बोन्स के अंदर से कैल्शियम निकलेगा और कैल्शियम जो है वो ब्लड के अंदर चला जाएगा, यानी कि ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल है वो इंक्रीज हो जाएगा और बोन के अंदर कम हो जाएगा। ठीक है। और जो कैल्सिटोनिन होता है, हार्मोन कैल्सिटोनिन जो आपने थायराइड ग्लैंड के अंदर पढ़ा था, वो बिल्कुल इसका अपोजिट करता है। ठीक है। तो ये दोनों जो हैं पीसीटी जो पैराथायराइड हार्मोन और थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन, ये दोनों हार्मोन एक दूसरे के क्या हैं, एंटीगोनिस्टिक हैं, मतलब एक दूसरे को विपरीत ये काम करते हैं। सो दोस्तों ये था parathyroid gland. अब हम पढ़ेंगे थाइमस ग्लैंड के बारे में। दोस्तों thymus gland is located between the lungs behind the sternum on the ventral side of aorta. So ये लंग्स के बीच में प्रेजेंट होती है बिहाइंड द स्टर्नम. स्टर्नम क्या होती है, हमारी जो होती है ब्रेस्ट बोन जिसे हम कहते हैं, हमारे बॉडी की फ्रंट साइड वाली जो बोन होती है उसे स्टर्नम कहते हैं। और ये स्टर्नम के पीछे और लंग्स के बीच में प्रेजेंट होती है थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड जो होती है उसका मेजर रोल होता है हमारे इम्यून सिस्टम के अंदर, क्योंकि ये इम्यून सिस्ट इम्यून सिस्टम जो है वो इंक्रीज करती है हमारी बॉडी का। ये ग्लैंड कुछ हार्मोन सिक्रेट करती है, पेप्टाइड हार्मोन, जिन्हें हम कहते हैं थाइमोसिन्स। जो ये थाइमोसिन्स हार्मोन होते हैं that help in the differentiation of T lymphocytes. जो टी लिम्फोसाइट्स होते हैं that provide the cell mediated immunity. So in addition thymosins also promote the production of antibodies to provide the humoral immunity. Thymus is degenerated in old individual, resulting in decreased production of thymosin. As a result in the immune responses of the person becomes weak. अगर आप इसमें देखें तो थाइमोसिन हार्मोन जो कि थाइमस ग्लैंड द्वारा सिक्रीट किए जाते हैं वो टी लिम्फोसाइट्स का डिफ्रेंसिएशन करते हैं जो हमें सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। और थाइमोसिन जो है वो एंटीबॉडीज़ भी बनाती हैं जिसे ह्यूमरल इम्यूनिटी भी बढ़ती है। और थाइमस ग्लैंड जो होती है वो ओल्ड इंडिविजुअल में जो बूढ़े लोग होते हैं उनके अंदर ये थाइमस ग्लैंड जो है वो धीरे धीरे जो है वो छोटी होने लग जाती है, डिस डीजनरेट होने लग जाती है, ख़त्म होने लग जाती है, जिसकी वजह से जो डिसीज़ रेजिस्टिंग कैपेसिटी है, इम्यून सिस्टम है, वो वीक होने लग जाता है। वो इसी वजह से होता है क्योंकि थाइमस ग्लैंड जो होती है वो स्मॉल वीक होने लग जाती है, इसीलिए इम्यून सिस्टम ओल्ड पीपल का वीक होता है। सो दोस्तों ये था थाइमस ग्लैंड। तो नेक्स्ट वीडियो में we will discuss about our adrenal gland जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे। होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। यहाँ पर मैं एक छोटी सी बेल बना देता हूँ, ये बेल, इस बेल आइकन को आप क्लिक कर दीजिएगा। नीचे दो दी गई है, इसको नहीं करना, नीचे वाली को करना है। तो थैंक यू गाइज, होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो।